मुझे विश्वास है कि समयबद्ध तरीके से सभी कार्य आगे बढ़ेंगे। जुलाई तक ये एयरपोर्ट भी बनकर के तैयार हो जाएगा और जुलाई के बाद एयरपोर्ट अथॉरिटी के द्वारा जैसे ही लाइसेंस आदि की प्रक्रिया को पूरी कर लिया जाएगा तो अयोध्या डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ्लाइट के लिए भी एक बेहतरीन गंतव्य के रूप में जाना जाएगा। इसके अलावा स्वास्थ्य है, मेडिकल एजुकेशन है, टूरिज्म है, इरिगेशन से जुड़े हुए मुद्दे थे और भी विभिन्न यहाँ की अन्य जो आवश्यकताएं थी उन सबको लेकर के भी आज विस्तृत चर्चा यहाँ पर आज बैठक में हुई है। माननीय जनप्रतिनिधियों ने भी बहुत बहुमूल्य सुझाव दिए हैं। इन कार्यक्रमों को भी हम समयबद्ध तरीके से आगे बढ़ाएंगे। मुझे विश्वास है कि ये बत्तीस हजार करोड़ की योजनाएं जब जमीनी धरातल पर उतरती हुई उतरेंगी, अयोध्या देश और दुनिया के एक सुंदरतम नगरी के रूप में हम सबके सामने होगी और प्रभु श्री राम अपने स्वयं के मंदिर में विराजमान होकर के देश और दुनिया को अपनी कृपा का प्रसाद पूरी तरह बरसाएंगे, जो कृपा उनकी हमेशा से अयोध्या धाम पर और देशवासियों पर बनी रही। धन्यवाद जी।